हलो फ्रेंट्स वेल्कम तो माई चैनल आज में लेखे आए हूँ ज्यूसी और टेस्टी लमन चिकन का रेसिपी यह एक्दम सिंपल रेसिपी है और बहुती कम इंग्रीडियन्स के साथ आसानी से बना सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का रेसिपी लमन चिकन सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करेंगे यहां मैंने एक केची चिकन लिया है उसमें स्वादानुसर नमक और निम्बु का रस दाल के मिलाएंगे और तीस मिनिट तक या बीस मिनिट तक मैरिनेट करने के लिए रखेंगे तो चलते हैं सेकेंड प्रोसेस पे एक मिकसर जार में एक इंच अद्रक भारी कटा हुआ और दस बारा कारलिक प्लॉस और तीन चार हरी मेच और आदा टीस्पून नमक और एक टेबल स्पून तेल दाल के इसे अच्छे सी क्राइन करके स्मूध पेस्ट बनाएंगे याद यहां पानी नहीं डालना है अब तर्ड स्टेप में आदा खब दई लिया है वह अच्छे से विक्स करेंगे और इसमें बनाये हुआ जिंजर गालिक चिली का पेस्ट डालके अच्छे से पेस्ट बनाएंगे और अब चलते हैं चिकन के और पहला हमें चिकन में जमा हुआ पानी पीस करके निकालना है देन अलग बाल में इसे डालके बनाये वह कर्ड पीस डालके इसको अच्छे से मिलाना है दही का मिश्या से चिकन को अच्छे से पोड करके सिर्फ पंदरा मिनिट तक ही मारिनेट करेंगे not more than that otherwise you will see chicken pieces are separated with curd and the water so we'll keep it for 15 minutes अब चलते हैं फूद प दो टेबल स्पून तेल लिया है उसमें एक तेज पत्ता और दो इलाइची डालके सॉट कर लेंगे देन बन बाई वन मारिनेट चिकन पीस डालके मीडियम फ्लेम में स्टेर करते रहेंगे यहां चिकन को ज़़दा स्टेर नहीं करना है एंशॉर कर्ड सेटल्स विद चिक पांच मीड के बाद कवर करके इसको पकाने के लिए चोड़ देंगे पांच मीड के बाद दख्षन उठाने के बाद देख सकते हैं पानी चोड़ दिया है आज वेल आज ओल पी रिलीस हुआ है अब हम डालेंगे अब पिंच अफ हल्दी पाउडर इट इस उनली फो देक् यह मिलाएंगे उसके बाद हाई फ्लेम में चिकन को पकाने के लिए चोड़ देंगे अब हम डालेंगे वन टीस्पून कांपार मिक्स्ट विद वाटर तो थिकन ग्रीवी आज वेल इस तो गिवर शाइन टेक्स्टूर तो दो ग्रीवी और स्वाद नमक डालेंगे इसको करेंगे इसके बाद लेमन टेस्ट के लिए अड़ करेंगे लेमन जूस और विल गिव गार्निश विद फीव कुरियंडर लिव्स नौट टू मच उसके बाद हमारा लेमन चिकन रेडी हो गया है चलिए सब करते हैं अज आज बहुती सिंपल से सिंपल रेसिपी है जूसी एंड टेस्टी भी है आप ज़रूर इसे ट्राइ करिए और मुझे बता दीजिए कमेंट बॉक्स में आपको ये रेसिपी कैसे लगी उमीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई रहेगी अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो और यूस्फुल हुआ तो प्लीज दू लाइक और आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और मुझे सपोर्ट करिए थैंक यू फो वाचिंग सी यू सून इन अ हुआ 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 है हुआ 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 है